दोस्तों, यदि आप Tally Prime सॉफ्टवेयर में बेहद आसानी के साथ कार्य करना सीखना चाहते हैं, GST से रिलेटेड टॉपिक्स क्लियर करना चाहते हैं, तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर लें। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे Payment Voucher में एंट्री करना। आज की वीडियो में कुछ एग्जाम्पल के द्वारा आपको बताया जाएगा कि Payment Voucher में आपको कौन सी एंट्री करनी है और किस तरह से करनी है। दोस्तों, Payment Voucher में ओपन करने के लिए हमको जाना होगा गेटवे ऑफ टेली मुख्य मेन्यू से वाउचर्स में। वाउचर्स को सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस कर दिया। जैसे ही वाउचर्स को सिलेक्ट करके आप एंटर प्रेस करेंगे, यहाँ पर कोई ना कोई वाउचर आपको ओपन मिलेगा। अब हमको क्या करना है, Payment Voucher में एंट्री करना है, तो यहाँ पर हमको Payment Voucher लेकर आना होगा। इसके लिए साइड में बटन बार है, यहाँ पर आपको पेमेंट लिखा हुआ मिलेगा, इस पर माउस क्लिक कर दीजिए, या यहाँ पर F5 भी लिखा हुआ है तो कीबोर्ड से आप F5 press करके भी Payment Voucher को ओपन कर सकते हैं। मैंने पेमेंट पर कर दिया माउस क्लिक, तो देखिए Payment Voucher यहाँ पर ओपन होकर आ गया। अब ये जो Payment Voucher ओपन होकर आया है, यहाँ पर कहीं भी आपको क्रेडिट और डेबिट, बाय और टू शो नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि ये सिंगल एंट्री मोड में Payment Voucher ओपन होकर आया है। यदि आप डबल एंट्री मोड में Payment Voucher में एंट्री करना चाहते हैं तो साइड में बटन बार है, यहाँ आपको आना होगा और चेंज मोड आपको जो यहाँ पर लिखा हुआ मिल रहा है इस पर क्लिक करना है, या फिर आप कंट्रोल के साथ एच प्रेस करेंगे। मैंने चेंज मोड पर कर दिया क्लिक। जैसे ही मैंने चेंज मोड पर क्लिक किया, हम आ गए चेंज वाउचर मोड में। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, डबल एंट्री और सिंगल एंट्री। अगर आपको बाई और टू में एंट्री करनी है, आपको डेबिट और क्रेडिट में एंट्री करनी है, तो डबल एंट्री को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करना होगा। अब यहाँ पर आप डेबिट और क्रेडिट मोड में एंट्री कर पाएंगे। अगर आप बाई और टू में एंट्री करना चाहते हैं तो जब आपका Payment Voucher double entry mode में ओपन है तब आप F12 press कर दीजिए कीबोर्ड से। जैसे ही आप F12 press करेंगे कीबोर्ड से, आप आ जाएंगे कॉन्फ़िगरेशन में, और कॉन्फ़िगरेशन में जनरल डिटेल्स में सबसे पहला फीचर आपको मिलेगा use CRDR instead of two Y during voucher entry. इसको कर दीजिए आप नो, और नो करके आप कंट्रोल ए प्रेस करके एक्सेप्ट कर लें या एंटर एंटर प्रेस करते हुए इसको एक्सेप्ट कर लीजिए। तो अब आपका जो Payment Voucher है डबल एंट्री मोड में वो बाई और टू के रूप में आ जाएगा और आप बाई और टू में एंट्री कर पाएंगे, ठीक है ना। मैं यहाँ पर दोस्तों सिंगल एंट्री मोड में आपको Payment Voucher में एंट्री करना बताऊंगा। तो इसके लिए मैं चेंज मोड पर फिर से जाऊंगा, सिंगल एंट्री को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करूंगा। फिर से मैंने Payment Voucher को सिंगल एंट्री मोड में ओपन कर लिया। सिंगल एंट्री मोड में मैं आपको एंट्री करना बताऊंगा दोस्तों। इसी तरह से आपको एंट्री करनी है, क्योंकि ये सबसे आसान तरीका है एंट्री करने का। ज्यादातर जगह इसी तरह से एंट्री की जाती है और इसका कोई भी गलत इफेक्ट नहीं पड़ेगा आपकी एंट्री करने पर, और आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि कौन से लेजर को क्रेडिट करें और कौन से को डेबिट करें, ठीक है ना। तो हम सिंगल एंट्री मोड में एंट्री करना सीखेंगे।
अब दोस्तों Payment Voucher ओपन है तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि Payment Voucher में आपको कौन सी Entry करनी है। दोस्तों उदित बिल्डिंग मटेरियल हमारी एक फर्म है और हमारी इस फर्म से जब भी पैसा आउट होगा, जब भी पैसा बाहर जाएगा, जब भी पैसा किसी को पे किया जाएगा, तो वो सारी की सारी Entry दोस्तों हम Payment Voucher में करेंगे। अब जो हम पेमेंट करने जाएंगे दोस्तों, है ना, तो वो पेमेंट दो तरीके से किया जाएगा। या तो हम कैश में पेमेंट करेंगे किसी को, या हम अपने बैंक के माध्यम से पेमेंट करेंगे, है ना। तो आपको छोटा सा बस एक रूल याद रखना है कि जब भी आप पेमेंट करेंगे, कैश से करेंगे या बैंक से करेंगे, तो अकाउंट जो आपको इस जगह पर लिखा हुआ मिल रहा है, यहाँ पर हमेशा आपको या तो अपना कैश लेजर लगाना है, है ना, या फिर बैंक का लेजर लगाना है ना। तो कैश का लेजर तो बाय डिफॉल्ट आपको बना हुआ मिलेगा, बैंक के लेजर आपको क्रिएट करके रखने हैं। अब बैंक के लेजर कैसे क्रिएट किए जाते हैं, तो इस संबंध में वीडियो, इससे पिछली वीडियो मैंने अपलोड की है जिसमें बताया है कि किस तरह से आप current bank account, limit bank account और सेविंग बैंक अकाउंट के लेजर क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैंने लेजर यहाँ पर क्रिएट करके रखे हैं, आप वो वीडियो देख लें या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको उस वीडियो की लिंक दे दूंगा, उस पर क्लिक करके आप ये जान सकते हैं, सीख सकते हैं कि किस तरह से आपको बैंक के लेजर क्रिएट करने हैं। अब दोस्तों मैंने आपको बता दिया करना क्या है आपको। जब भी आप पेमेंट करेंगे, किसी को भी पेमेंट करें, अकाउंट में हमेशा आपको अपना कैश का लेजर लगाना है, यानी कैश में जब पेमेंट करने जाए तो कैश का लेजर लगाना है, और जब आप बैंक से पेमेंट करने जा रहे हैं तो जिस बैंक से आप पेमेंट करने जा रहे हैं उस बैंक का लेजर इस जगह पर हमेशा आपको लगाना है, ठीक है ना। एक बात क्लियर हो गई। पर्टिकुलर में आपको जिसको भी पेमेंट करने जा रहे हैं उसका लेजर लगा दीजिए, बस ये आपको ध्यान रखना है ना। अब सबसे पहले मैं कुछ एग्जाम्पल के द्वारा आपको समझाने की कोशिश करता हूं। अब दोस्तों अमन ट्रेडर्स दिल्ली की एक फर्म है, क्रेडिटर फर्म है, जिससे कि हमने उधार परचेज की थी। अब हम इसको पेमेंट करने जाएंगे, तो पेमेंट करने जाएंगे तो Entry करेंगे Payment Voucher में। अब हम अमन ट्रेडर्स जो हमारी दिल्ली, दिल्ली की क्रेडिटर पार्टी है, जिनसे कि हमने उधार परचेज की थी, उनको मैं एक लाख चालीस हजार रुपए पेमेंट करने जा रहा हूं अपने करंट बैंक अकाउंट से, है ना। तो यहां पर मैं स्पेस, स्पेस की मैंने प्रेस कर दी। जैसे स्पेस की प्रेस की तो देखिए लिस्ट ऑफ लेजर अकाउंट में यहां पर आपको शो हो रहे हैं, इस जगह पर कैश का लेजर शो हो रहा है जो कि बाय डिफॉल्ट बना हुआ होता है। इसके बाद आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट, इसका लेजर मैंने क्रिएट किया, यानी आईडीबीआई बैंक में हमारा एक करंट अकाउंट है हमारी फर्म का, तो उसी नेम से मैंने लेजर क्रिएट कर लिया और इस बैंक अकाउंट से जो भी हम ट्रांजैक्शन करेंगे उसको इस लेजर में रिकॉर्ड करेंगे। इसी तरह से हमारी कंपनी के जो ऑनर हैं उदित कुमार जैन, उनका आईडीबीआई बैंक में सेविंग अकाउंट है, तो उसकी भी हमको इसमें Entry करनी होगी। तो मैंने आईडीबीआई बैंक सेविंग अकाउंट के नेम से एक लेजर क्रिएट करके रखा है और हमारी फर्म का एक लिमिट अकाउंट भी है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, तो उसी नेम से मैंने लेजर क्रिएट कर लिया है। तो इस तरह से दोस्तों आपको लेजर क्रिएट करके रखने हैं। अब मैं किससे पेमेंट करने जा रहा हूँ, आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट से। तो आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट का लेजर मैंने अकाउंट में सेलेक्ट कर दिया।
अब पर्टिकुलर में हम जिस, हमको जिसको भी पेमेंट करना है उसका लेजर लगा देंगे। तो यहाँ पर हम किसको पेमेंट करने जा रहे हैं, अमन ट्रेडर्स दिल्ली को पेमेंट करने जा रहे हैं। तो लिस्ट ऑफ लेजर्स अकाउंट में मैंने अमन ट्रेडर्स दिल्ली को सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया, ठीक है ना। अब यहाँ पर आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट में पांच लाख रुपए डेबिट्स हो रहे हैं, नहीं पांच लाख रुपए हैं। अब मैं इनको कितना पेमेंट करने जा रहा हूँ, एक लाख चालीस हजार। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया एक लाख चालीस हजार रुपए और एंटर प्रेस किया। अमाउंट के कॉलम में आपको अमाउंट डाल देना है। तो आपको समझ में आ गया होगा अकाउंट में हमेशा क्या करना है, आपका कैश लेजर रहेगा। जब आप कैसे पेमेंट करने जा रहे हैं, बैंक से पेमेंट करने जा रहे हैं, तो जिस बैंक से पेमेंट करने जा रहे हैं उस बैंक का लेजर यहाँ पर लगा दीजिए, और पर्टिकुलर में जिसको भी पेमेंट करने जा रहे हैं उसका लेजर लगा दीजिए। मैंने यहाँ पर लगा दिया और अमाउंट में अमाउंट डाल दीजिए जितना अमाउंट आप पे करने जा रहे हैं। अब मैंने एंटर प्रेस किया और एंटर प्रेस किया। अब देखिए यहाँ पर आ गया दो सौ बैंक अलोकेशन, है ना। इस जगह पे ट्रांजैक्शन टाइप, यहाँ पर क्या हो रहा है दोस्तों, जो भी हम पेमेंट करने जा रहे हैं चेक के द्वारा अमन ट्रेडर्स को, तो उससे रिलेटेड जानकारी हम इसमें रख सकते हैं और बाद में जरूरत पड़े तो ये जानकारी हम यहाँ से ले भी सकते हैं ना। तो यहाँ पर ट्रांजैक्शन टाइप में आपको यहाँ पर शो हो रहा है cheque, instrument number, instrument date आदि शो रहा है ना। यहाँ पर दोस्तों आपको और भी कॉलम्स लाने हैं तो आप ला सकते हैं, और यहाँ पर कोई कॉलम्स आ रहे हैं उनको हटाना है तो हटा भी सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, जब आप बैंक अलोकेशन में हो, ये स्क्रीन जब आपके सामने हो, तब आप यहाँ से F12 प्रेस कीजिए। F12 प्रेस करेंगे तो आप आ जाएंगे दोस्तों कॉन्फ़िगरेशन में। यहाँ पर कुछ आपको फीचर मिलेंगे और इन फीचर में जब आप देखेंगे तो कुछ फीचर यहाँ पर यस हैं और कुछ नो है। जो यस हैं तो उनसे रिलेटेड कॉलम्स आपके बैंक अलोकेशन की जो स्क्रीन थी उसमें आ रहे थे। जैसे यहाँ पर देखेंगे तो show instrument number during voucher creation, ये यस था, इस वजह से बैंक अलोकेशन में चेक नंबर का कॉलम आ रहा था, है ना। तो यहाँ पर जो भी आपको चाहिए हो इनमें से उसको आप यस कर दें और एक्सेप्ट कर लें, तो उससे रिलेटेड कॉलम्स आपके जो बैंक अलोकेशन की स्क्रीन है उसमें आ जाएंगे ना। और जो यहाँ पर यस है उनको हटाना है तो यहाँ से नो कर दीजिए, एक्सेप्ट कर लीजिए, तो वहां से हट जाएंगे ना। तो जैसे यहाँ पर हम देखते हैं एक कॉलम है शो रिमार्क, अभी क्या बैंक अलोकेशन में शो रिमार्क वाला कॉलम शो नहीं हो रहा था, तो हम इसको कर देते हैं यस। अब इससे संबंधित कॉलम शुरू हो जाएगा, वहां पर आ जाएगा बैंक अलोकेशन में और उसमें हम इससे रिलेटेड डिटेल डाल सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पर हम ले लेते हैं शो ईमेल आईडी, ये भी नो है, इसको भी यस कर देते हैं, जिससे कि ईमेल आईडी का कॉलम वहां पर शो होगा और हम उसमें ईमेल आईडी डाल सकते हैं। और इस तरह से दोस्तों आपको यस करके और एंटर एंटर प्रेस करते हुए एक्सेप्ट कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर जब आप देखेंगे तो यहाँ पर शो रिमार्क का कॉलम भी आ गया इस जगह पर और ईमेल आईडी का कॉलम भी आ गया। तो इस तरह से आपको कोई भी कॉलम लाना है तो ला सकते हैं और उनसे रिलेटेड डिटेल्स उस कॉलम में डाल सकते हैं। अब यहाँ पर ट्रांजैक्शन टाइप में हमारा कर्सर है। जब ट्रांजैक्शन टाइप में आपका कर्सर हो तब आप स्पेस की प्रेस कीजिए। जैसे ही आप स्पेस की प्रेस करेंगे तो यहाँ पर साइड में आपके सामने इस तरह से आ जाएगा ट्रांजैक्शन टाइप। अब ट्रांजैक्शन टाइप में यहाँ पर चेक्स हो रहा है, यानी जो आप ट्रांजैक्शन करने जा रहे हैं तो वहां पर आप इसकी डिटेल रख सकते हैं अलग से ना। जैसे चेक से पेमेंट करने जा रहे हैं तो चेक सेलेक्ट कर दीजिए। ई फंड ट्रांसफर यानी इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर करने जा रहे हैं, यानी F T R T G S के द्वारा करने जा रहे हैं तो आप इसको सेलेक्ट कर दीजिए। अदर्स है तो आप अदर्स कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर शो मोर शो हो रहा है ना, शो मोर को सिलेक्ट करके आप एंटर प्रेस कर दीजिए तो कुछ और ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। जैसे एटीएम से पेमेंट करने जा रहे हैं, कार्ड से, चेक से, E C S, E fund transfer, electronic cheque, इनमें से जो भी माध्यम है उसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। अब मैं चेक सेलेक्ट कर रहा हूं क्योंकि मैं चेक से पेमेंट करने जा रहा हूं। आपका जो भी ट्रांजैक्शन टाइप हो उसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं और उससे रिलेटेड जानकारी उन कॉलम्स में रख सकते हैं। चेक को मैंने सेलेक्ट किया, अमाउंट एक लाख चालीस हजार रुपए, इंस्ट्रूमेंट नंबर जो मैं चेक देने जा रहा हूँ उस चेक का नंबर भी यहाँ पर डाल देता हूँ, दो सौ चौंतीस पाँच सौ सड़सठ, वो मैंने यहाँ पर डाल दिया। इंस्ट्रूमेंट नंबर इकतीस मई है और रिमार्क और ईमेल आईडी में हमको कुछ अभी नहीं डालना है, आपको कुछ भी डालना है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो इस तरह से इस जगह पर बैंक का लोकेशन में आप जो भी ट्रांजैक्शन करने जा रहे हैं उससे रिलेटेड जानकारी यहाँ पर रख सकते हैं। एंटर प्रेस किया दोस्तों, कर्सर आ गया नरेशन में। अब आपको नरेशन में कोई टिप्पणी लिखना है तो आप लिख सकते हैं और इसको इस तरह से एक्सेप्ट करने के लिए आएगा तो एक्सेप्ट के बाद आप एंटर प्रेस कर देंगे तो ये एक्सेप्ट होगी यानी सेव हो गई हमारी एंट्री। अब दूसरी आपको बताते हैं अगली एंट्री, सप्लायर ही हमारे हर्षित ट्रेडर्स, जिनको कि मैंने एक जून में कैसे पेमेंट किया था। तो F2 press करके मैं यहाँ पर एक जून कर देता हूँ। कैसे पेमेंट किया तो मैं यहाँ पर कैश लेजर लगाऊंगा क्योंकि यहाँ हमें वही लेजर लगाना हमेशा जिससे कि हम पेमेंट करने जा रहे हैं। तो कैसे पेमेंट करने जा रहे हैं तो मैंने कैश का लेजर लगा दिया। किसको करने जा रहे हैं, हर्षित ट्रेडर्स को। तो यहाँ पर हर्षित ट्रेडर्स का लेजर मैंने ले लिया, कितने, चालीस हजार रुपए, तो यहाँ पर चालीस हजार रुपए डाल दिए और इस तरह से दोस्तों हमने इसको एंट्री को कर लिया, ठीक है ना। तो कैश और चेक से कैसे पेमेंट किया सप्लायर को वो आपने सीख लिया। इसके बाद दोस्तों इसमें आपको ड्राइंग की एंट्री भी करनी है, यानी कंपनी के जो ओनर हैं उदित कुमार जैन, वो यदि कंपनी से कुछ पैसा निकालते हैं पर्सनल यूज के लिए तो उसकी एंट्री भी दोस्तों हमको Payment Voucher में ही करनी है। तो यहाँ पर मान के चलते हैं कि आईडीबीआई बैंक का जो हमारा करंट अकाउंट है उसी से हम इनको पांच हजार रुपए पे करने जा रहे हैं ना। तो मैंने यहाँ पर आईडीबीआई करंट, करंट अकाउंट ले लिया, ड्राइंग का लेजर लगा दिया इस जगह पर और यहाँ पर डाल दिए पांच हजार रुपए, ठीक है ना। तो ड्राइंग की एंट्री भी दोस्तों आपको इसी में करनी है, ड्राइंग जब आप पेमेंट करेंगे और यहाँ पर इससे रिलेटेड जो भी जानकारी है वो आप डाल सकते हैं ना। तो कंपनी के ऑनर जब भी पैसा निकालेंगे कंपनी से पर्सनल यूज के लिए तो उसकी एंट्री भी दोस्तों आपको Payment Voucher में इस तरह से करनी है। इसके बाद दोस्तों आपके कोई एक्सपेंसेस हैं, उन एक्सपेंसेस की एंट्री भी करनी है तो आपको Payment Voucher में ही करनी है। एक्सपेंसेस को जब पे करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस उसको हम पे करने जा रहे हैं, तारीख एक जून ही मान लेते हैं, और हम जो पे करने जा रहे हैं एक्सपेंसेस इलेक्ट्रिकल, तो उसके लिए दोस्तों हम इसको पेमेंट करने जा रहे हैं आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट से, और यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस के नेम से मैंने एक लेजर क्रिएट कर रखा है, वो यहाँ पर डाल दिया। अमाउंट में डाल देते हैं पाँच हजार आठ सौ छिहत्तर रुपये, तो पाँच हजार आठ सौ छिहत्तर रुपये डाले यहाँ पर, और इससे रिलेटेड जो भी डिटेल है वो आप इस जगह पर डाल देंगे, जैसा मैंने पहली एंट्री में आपको बताया था। और मैंने ये कर लिया, यानी एक्सपेंसेस के जो एंट्री करेंगे, एक्सपेंसेस को जो आप पे करेंगे उसकी एंट्री दोस्तों आपको इसी में करनी है। इसके बाद बात करें तो बैंक इंटरेस्ट, यानी इस जगह पर जब हम देख रहे हैं तो हमारा यहाँ पर एक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में लिमिट अकाउंट है ना, तो इस पर दोस्तों हमको इंटरेस्ट भी पे करना होगा, है ना, तो इसकी एंट्री भी दोस्तों हमको यहीं करनी है। Bank State Bank of India limit account मैंने ले लिया, है ना, और यहाँ पर हम पेमेंट करने जाते हैं इनको बैंक इंटरेस्ट का, तो यहाँ पर हमने डाल दिया बैंक इंटरेस्ट का लेजर मैंने बना के रखा है। बैंक इंटरेस्ट हम कितना देने जा रहे हैं, चौदह सौ नब्बे रुपये, तो मैंने इस जगह पर कर दिया। तो यदि आपका कोई लिमिट अकाउंट है उसके आप बैंक इंटरेस्ट यदि देने जा रहे हैं तो इसी में आपको एंट्री करनी है। और ईएमआई कोई लोन आपने ले रखा है उसकी ईएमआई का पेमेंट करना है तो भी आपको Payment Voucher से ही करना है। इसके अलावा आपको जो भी इंटरेस्ट आदि पे करना है उसकी एंट्री भी दोस्तों आपको Payment Voucher में ही करनी है। अब बात करते हैं बैंक चार्जेस की। तो दोस्तों बैंक जो हमें सुविधा देता है उसके बदले में हम पर कुछ चार्ज भी लगता है, लगाते हैं ना। तो मान के चलते हैं कि आईडीबीआई बैंक में जो हमारा करंट अकाउंट है तो कुछ बैंक चार्जेस होते हैं, जैसे कि कैश हैंडलिंग चार्जेस है, चेक बुक इशू चार्जेस है, एसएमएस चार्जेस हैं, तो इस तरह के चार्जेस भी लगाते हैं। तो इस तरह के चार्जेस की एंट्री भी दोस्तों आपको Payment Voucher में ही करनी है। आईडीबीआई बैंक का करंट अकाउंट है और इसमें इन्होंने क्या किया, सत्रह रुपये सत्तर पैसे एसएमएस चार्जेस के लगाए है ना, तो इसकी एंट्री भी हम यहीं पर करेंगे। तो क्या करना है आपको, जिस बैंक अकाउंट में चार्ज किया जा रहा है उसी बैंक अकाउंट को ले लीजिए। तो बैंक क्या करता है, वो पैसे को काट लेता है उसी में से अकाउंट में से, है ना। तो आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया क्योंकि आईडीबीआई करंट अकाउंट से ही हमको पे करना है क्या, बैंक चार्जेस का पैसा, है ना। तो यहाँ पर मैंने बैंक चार्जेस की एंट्री करने जा रहा हूँ, यानी आईडीबीआई बैंक करंट अकाउंट जो है आईडीबीआई बैंक पे हमारा, उन्होंने एसएमएस चार्ज लगाए सत्रह रुपये सत्तर पैसे। तो यहाँ पर बैंक चार्जेस का मैंने लेजर क्रिएट कर रखा है, बैंक चार्जेस का लेजर लगा दिया और यहाँ पर सत्रह रुपये सत्तर पैसे मैंने कर दिए, है ना। विद GST मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, मैं GST अभी इसमें एप्लीकेबल नहीं किया है, वो मैं आपको सेपरेट वीडियो बताऊंगा जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो जब आप बैंक चार्जेस की एंट्री करेंगे तो उसकी एंट्री भी दोस्तों आपको यहीं पर करनी है ना, और यहाँ पर आप कर देंगे अदर। बैंक चार्जेस की हमने एंट्री कर ली। अब हमारा जो उदित बिल्डिंग मटेरियल, इसके जो ऑनर है, सेविंग अकाउंट है उनका, है ना, किसमें सेविंग अकाउंट है, आईडीबीआई बैंक में है। तो आईडीबीआई बैंक का सिर्फ सेविंग अकाउंट है, उसमें दोस्तों क्या है कि जो भी इससे रिलेटेड भी आपको जो एंट्री करनी होगी ना, वो भी आप इसी से करेंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि जो आपने यहाँ पर F5 मैंने प्रेस कर रखा है और इस जगह पर जो भी आपको एंट्री करनी है वो किस तरह से करनी है। तो सबसे पहली बात तो आपको समझ में ये आ गया होगा, जो मैंने एग्जाम्पल दी उससे आपको क्या समझ में आया कि हमारी जो फर्म है, हमारी जो कंपनी है, उससे जब भी पैसा आउट हो रहा है, जब भी पैसा बाहर जा रहा है, किसी को पे किया जा रहा है, तो वो सारी की सारी एंट्री हम Payment Voucher में ही कर रहे हैं, तो वो आपको इसी तरह से करनी है। और दूसरी बात क्या करना है, सिंगल एंट्री मोड में जब आप एंट्री करेंगे अकाउंट में हमेशा आपको कैश का लेजर या बैंक का लेजर लगाना है जिससे भी आप पे करने जा रहे हैं, और पर्टिकुलर में आपको उस पार्टी का लेजर लगा देना है या वो लेजर लगा देना है जिसको कि आप पे करने जा रहे हैं, चाहे वो एक्सपेंसेस का लेजर हो चाहे आपके क्रेडिटर पार्टी का लेजर हो, है ना। तो दोस्तों इस तरह से आपको एंट्री करनी है। और मैं समझता हूं कि आज का टॉपिक आपको अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।